आज हम इस वीडियो में प्रश्न उत्तर को समझेंगे। ये प्रश्न उत्तर पिछले वाले वीडियो में जो हमने समझा था दूरी और विस्थापन, उस पर आधारित है। ये टेक्स्ट बुक के अंदर हमारे बीच के प्रश्न है। इन प्रश्नों को हल करने से हमको जो दूरी विस्थापन के बारे में जो समझ बनी है वो पुख्ता हो जाएगी। अगर समझने में कोई कंफ्यूजन रह गया है या कोई पॉइंट मिस आउट हो गया है तो वो भी इसमें क्लियर हो जाएगा। कुल मिलाकर हमारा दूरी और विस्थापन का दोहरान हो जाएगा और परीक्षा के लिए हमारी अच्छी तैयारी हो जाएगी। तो पहला प्रश्न है, एक वस्तु के द्वारा कुछ दूरी तय की गई, क्या इसका विस्थापन शून्य हो सकता है? अगर हाँ तो अपने उत्तर को उदाहरण देकर समझाइए। प्रश्न क्या है, क्या विस्थापन शून्य हो सकता है? तो हमें पता है कि विस्थापन शून्य हो सकता है, तो उत्तर हम लिख देंगे हाँ, विस्थापन शून्य हो सकता है। उदाहरण पूछा गया है तो उदाहरण हम लिख देंगे कि एक बच्चा स्कूल से स्कूल जाता है घर से और स्कूल ना जाकर वापस से घर पर आ जाता है, तो इसमें इसका विस्थापन कितना हो गया? शून्य हो गया। क्यों? क्योंकि विस्थापन क्या है? विस्थापन है किसी भी वस्तु या व्यक्ति की प्रारंभिक स्थिति और अंतिम स्थिति के बीच का अंतर, लेकिन उसकी तो प्रारंभिक स्थिति अंतिम स्थिति वहीं की वहीं है, तो उसका विस्थापन शून्य हो गया। दूसरा प्रश्न है, एक किसान 10 मीटर की भुजा वाले वर्गाकार खेत की सीमा पर 40 सेकंड में चक्कर लगाता है। 2 मिनट 20 सेकंड के बाद किसान के विस्थापन का परिमाण क्या होगा? हमसे पूछा गया है विस्थापन का परिमाण। परिमाण हमने समझा था, परिमाण का मतलब है अंकीय मान बताना। विस्थापन वो जिस प्रारंभिक अवस्था में जहाँ था वहाँ से जहाँ उसने चक्कर ख़त्म किए उसमें कितनी दूरी है वो हमको अंकीय मान के साथ बतानी है। तो प्रश्न को जब तक अच्छी तरह समझ में ना आ जाए कि क्या दे रखा है और क्या पूछा गया है, तो प्रश्न को हमको दो तीन बार पढ़ लेना चाहिए। तो प्रश्न 10 मीटर की भुजा वाले एक वर्गाकार खेत, वर्गाकार खेत का मतलब हुआ जिसकी चारों भुजाएं बराबर होती है, तो एक भुजा हमको दे रखी है 10 मीटर, तो इसका मतलब उसकी चारों भुजाएं 10 मीटर की होगी। हमने एक चित्र ड्रॉ कर लिया वर्ग का और चारों कोनों के मान रख दिए ए बी सी डी, ठीक है, और 10-10 मीटर की चारों भुजाएं हो गई। अब वो चक्कर लगा रहा है 40 सेकंड में एक चक्कर लगाता है, तो 40 सेकंड में लगाता है एक चक्कर, हमने लिख लिया। अब पूछा गया है 2 मिनट 20 सेकंड के बाद विस्थापन क्या होगा, तो 2 मिनट 20 सेकंड में वो कितने चक्कर लगा लेगा? तो देखिए 2 मिनट का मतलब हो गया 120 सेकंड, ठीक है, एक मिनट में 60 सेकंड तो दो मिनट में कितने हो गए? 120 सेकंड हो गए। तो 120 सेकंड में 40 सेकंड में एक चक्कर, 80 सेकंड में दो चक्कर, 120 सेकंड में तीन चक्कर लगा लेगा, तीन कंप्लीट चक्कर वो लगा लेगा, ठीक है। बचेंगे 20 सेकंड, तो 20 सेकंड में उसकी स्थिति कहाँ पे होगी? यहाँ से चल के 10 सेकंड में यहाँ पहुंचेगा और 10 सेकंड में यहाँ पहुंचेगा, तो उसकी अंतिम स्थिति सी पर होगी, ठीक है। तो वो प्रारंभिक स्थिति ए पर थी और अंतिम स्थिति सी पर थी। तो ये तो अभी हमने समझा है कि प्रश्न में क्या दे रखा है, ठीक है। अब हमको प्रश्न का उत्तर निकालना है कि अब विस्थापन का परिमाण क्या होगा। तो विस्थापन कितना हो गया, वो ए पोजीशन पे था और अब वो सी पोजीशन पर है, तो इसके बीच की दूरी ये हमको ज्ञात करनी होगी कि न्यूनतम दूरी, विस्थापन क्या है, प्रारंभिक और अंतिम स्थिति की शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, सबसे कम वाली दूरी। दूरी तो ये भी है, लेकिन ये दूरी हम नहीं लेंगे, हम लेंगे जो सबसे कम दूरी होगी वो वाली लेंगे। तो देखिए चित्र को, तो ये बन गया एक समकोण त्रिभुज बन गया, और जो हमको विस्थापन ज्ञात करना है ये बन गया कर्ण। तो हम जानते हैं कि समकोण त्रिभुज में किसी भी भुजा की लंबाई अगर हमें ज्ञात करनी है तो पाइथागोरस की प्रमेय से हम ज्ञात कर सकते हैं। पाइथागोरस की प्रमेय को जरा याद करने की कोशिश करिए। पाइथागोरस की प्रमेय क्या है? कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। तो कर्ण कितना हो गया, जो कि विस्थापन है, जो कि दूरी हमको ज्ञात करनी है, तो एसी, एसी का होल स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। इसको हल करेंगे, 10 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 100 प्लस 10 का स्क्वायर 100, इन दोनों को जोड़ देंगे 200। और जब हमको एसी निकालना है तो इसका वर्ग जब दूसरी तरफ जाएगा तो वर्गमूल हो जाता है, तो 200 का वर्गमूल, 200 एक वर्ग संख्या नहीं है, उसका वर्गमूल हमको निकालना होगा, तो इसके हम टुकड़े कर देंगे 100 गुणा 2, तो 100 तो वर्ग संख्या है, उसका वर्ग निकल जाएगा 10, वर्गमूल निकल जाएगा 10, और 2 हम इस तरह से लिखकर छोड़ देंगे। फिर लास्ट में हम मात्रक लगा देंगे मीटर, यानी कि ये जो 10 अंडर रूट टू, दस दो का वर्गमूल, ये क्या आ गया, विस्थापन आ गया। हमारे प्रश्न का उत्तर हमको मिल गया कि उसका परिमाण क्या होगा, उसका परिमाण होगा 10 दो का वर्गमूल मीटर, ठीक है। तो ये आप अपनी कॉपी में नोट डाउन भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, विस्थापन के लिए निम्न में से कौन सा सही है? तो यह शून्य नहीं हो सकता, तो ये स्टेटमेंट है, कौन शून्य नहीं हो सकता? विस्थापन शून्य नहीं हो सकता। तो विस्थापन तो अभी हमने पिछली बार ही पढ़ा, विस्थापन शून्य हो सकता है, तो हम पूरा सेंटेंस लिखेंगे कि विस्थापन शून्य हो सकता है। यह स्टेटमेंट कैसा है?
असत्य है, गलत है। इसका परिमाण वस्तु के द्वारा तय की गई दूरी से अधिक है। किसका परिमाण? विस्थापन का परिमाण तय की गई दूरी से अधिक है। ऐसा कभी भी नहीं हो सकता। विस्थापन कभी भी तय की गई दूरी से अधिक नहीं हो सकता। तो इस ये भी स्टेटमेंट गलत है और इसका उत्तर हम लिख देंगे कि विस्थापन का परिमाण वस्तु के द्वारा तय की गई दूरी से अधिक नहीं हो सकता। तो इस तरह से दूरी और विस्थापन पर जो प्रश्न आधारित है हमने उसको हल किया। अगले वीडियो के अंदर हम एक समान गति और असमान गति के बारे में पढ़ेंगे। देखते रहिए।